लिट्टी चोखा यूपी और बिहार का प्रेम है और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ऑथेंटिक और traditional litti chokha की रेसिपी। साथ ही साथ बैगन का भरता बनाने का बहुत ही अनोखा तरीका आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कविता और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने जा रही हूं देसी स्टाइल लिट्टी चोखा। लिट्टी चोखा की रेसिपी पहले भी आपने मेरे चैनल पे देखी थी, लेकिन वहाँ पे मैंने प्रेशर कुकर में बनाया था। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि Village Style Litti Chokha कैसे बनाते हैं, वो भी इस पे बनाएंगे एकदम देसी तरीके से। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम लिट्टी की स्टफिंग बनाएंगे। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने दो मीडियम प्याज काटे हैं, तीन इंच अदरक काटा है, चौदह लहसुन की कलियाँ, चार हरी मिर्च और एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता लिया है। स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक ले लेंगे। दो से तीन बड़े चम्मच हम इसमें सरसों का तेल इस्तेमाल करेंगे। सरसों का तेल इसमें ऑथेंटिक टेस्ट लाता है, तो आप इसमें यही तेल यूज़ करें। डेढ़ कप हम चने का सत्तू ले लेंगे। चने का सत्तू बहुत ही आसानी से आजकल हर दुकान में मिलता है। अजवाइन ले लेंगे, तो एक छोटा चम्मच आप इसमें अजवाइन डाल दें। इसके अलावा हम इसमें इस्तेमाल करेंगे अचार। तो मैंने यहाँ पे घर पे बना हुआ आम का अचार और मिर्ची का अचार यूज़ किया है। तो सबसे पहले एक बड़ा बर्तन ले लेंगे और इसमें ये सत्तू डाल देंगे। फिर हम इसमें हरी मिर्च डाल देंगे। इसके साथ ये लहसुन और अदरक डाल दें। इसके बाद हम इसमें प्याज डाल देंगे, धनिया पत्ता डाल देंगे। और यहाँ पे थोड़े से प्याज धनिया पत्ता जो है वो मैंने बचा के रखा है भरते के लिए। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें हमें भरते में भी डालनी है। अब हम क्या करेंगे कि इसमें अजवाइन डाल देंगे। तो अजवाइन को थोड़ा सा हथेलियों पे ऐसे रब करके डालें। और अब हम इसमें डाल देंगे ये सरसों का तेल। तो यहाँ पे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल ऐड करती हूँ मैं। सरसों के तेल की जगह आप किसी भी अचार का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। नमक डाल दें और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे ये अचार। तो मैंने यहाँ पे ये आम का अचार और मिर्ची का अचार दोनों इस्तेमाल किया है। आप चाहिए तो सिर्फ कोई एक अचार आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपके पास आम का अचार नहीं है तो आप इसमें नींबू का रस डालें। नींबू का रस इसमें बहुत ज़रूरी है। मैं यहाँ पे आम का अचार इस्तेमाल कर रही हूँ, इसलिए मैंने नींबू को स्किप किया क्योंकि ये फिर बहुत ज़्यादा खट्टा हो जाएगा। तो यहाँ पे इन सबको अच्छे से मिला देंगे। स्टफिंग को स्टफ़ करने से पहले आप टेस्ट कर लें। इसमें नमक हल्का सा तेज और खट्टापन परफेक्ट होना चाहिए। तो जब आप इसे टेस्ट करेंगे ना तो आपके फेस का जो एक्सप्रेशन है वो ऐसा होना चाहिए, तभी मतलब आपकी स्टफिंग जो है वो परफेक्ट बनी है। <laughs> ये तो ये हमारी स्टफिंग जो है वो बन के तैयार है। अब हम क्या करेंगे कि भरता की तैयारी कर लेंगे। तो इसके लिए बैगन और टमाटर को पका लेना है। तो आप चाहिए तो इसे डायरेक्ट फ्लेम पे पकाएं या फिर अगर आपके पास लोहे का तवा है तो आप इसके ऊपर ऐसे कट करके पका सकते हैं। तो ये हमारा देसी तरीका है। हम क्या करते हैं कि यहाँ पे लोहे के तवे पे यहाँ पे बैगन और टमाटर रख देते हैं और उसके बाद ढक के मीडियम फ्लेम पे इसे पकने देते हैं जब तक कि ये अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाए। तो लोहे के तवे से ना इसके ऊपर एक स्मोकी टेस्ट आ जाता है। ये देखिए, इसे ऐसे कवर कर दे और पकने दे। बीच बीच में आप ऐसे ढक्कन को हटा के और इसे फ्लिप करते रहें ताकि ये हर तरफ से बराबर पके। तो यहाँ पे मैं ग्रीन वाले बैगन का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहिए तो जो नॉर्मल बैगन आता है ना, वो बैंगनी वाले, उस कलर के बैगन का इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो यहाँ पे टोटल 12 से 13 मिनट लगेंगे आपको बैगन को मीडियम फ्लेम पे पकाने में। तो यहाँ पे ये देखिए, तो यहाँ पे तवे पे हमने डायरेक्ट बैगन को पका लिया है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे गैस को बंद कर देंगे और इसके बाद दोनों का छिलका निकालेंगे। तो यहाँ पे टमाटर का छिलका निकालना है, अगर आप बैगन का छिलका निकालना है तो निकालें, नहीं तो आप बैगन को ऐसे भी मैश कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने टमाटर का छिलका निकाल लिया है, लेकिन बैगन का नहीं निकाला है क्योंकि बैगन जो है वो हमने तवे पे पकाया था तो उसे निकालने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इन दोनों को ऐसे मैश कर देंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे उबले हुए आलू। तो अगर आपको आलू नहीं पसंद है तो आप आलू को स्किप कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें चार उबले हुए आलू डाल दें और इसके बाद इसे भी प्याज टमाटर के साथ, सॉरी प्याज टमाटर नहीं, बैगन और टमाटर के साथ मिक्स कर दें। इसके बाद ये जो बचा हुआ प्याज, धनिया पत्ता, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक है वो सब इसमें डाल देंगे। अगर आपको कच्चा अदरक नहीं खाना पसंद है तो आप अदरक को स्किप कर सकते हैं। एक चम्मच सरसों का तेल डाल दें और स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। बस ये हो गया हमारा देसी भरता। हमारे यहाँ जो भरता बनता है उसमें प्याज टमाटर को भुना नहीं जाता है। यहाँ पे इसे ऐसे पका के और उसके बाद कच्चे प्याज और लहसुन, अदरक, हरी मिर्च के साथ मिक्स किया जाता है। तो भरता हमने बना लिया है। अब हम लिट्टी सेकने की तैयारी करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने इसे बोरसी बोलते हैं हमारे यहाँ। तो इसमें हम क्या करेंगे ना कि उपला ले लेंगे और उसे तोड़ के रख देंगे। तो यहाँ पे ये वाला प्रोसेस जो है वो मेरी जेठानी यानी दीदी कर रही है, क्योंकि ये वाला प्रोसेस मुझे नहीं आता है। तो यहाँ पे इन्होंने ऐसे उपले को तोड़ के और इसमें ऐसे बैठा दिया। और लास्ट में हम क्या करेंगे, थोड़ा सा किरासन का तेल यानी मिट्टी का तेल डाल के इसे ऐसे जला देंगे। तो इसे सुलगने में टाइम लगेगा, तो जब तक ये सुलग रहा है तब तक हम Dough लगा लेते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक किलो आटा लिया है। आटा में हम पानी डाल के इसे गूंद लेंगे। नमक का इस्तेमाल मैं नहीं कर रही हूँ, आप चाहिए तो इसमें नमक ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसे अच्छे से मिला दें और इसके बाद इसका एक स्टिफ Dough बनाना है। ध्यान रहे अगर आप लिट्टी का Dough बना रहे हैं तो उसे बहुत ज़्यादा नरम नहीं गूंदना है, थोड़ा सा कड़ा रखिए, क्योंकि स्टफिंग के बाद ना जब हम उसे ऐसे आग के ऊपर रखेंगे तो अगर वो सॉफ्ट रहेंगे तो उसका शेप अच्छा नहीं आएगा। तो यहाँ पे मैंने आटा को गूंद लिया अच्छे से। आप चाहिए तो इसे 10 मिनट के लिए रख सकते हैं, मैं इसे तुरंत ही बना रही हूँ। तो यहाँ पे हमारा Dough है, ये स्टफिंग है और थोड़ा सा सूखा आटा ले ले रोल करने के लिए। तब हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक मीडियम साइज की लोई ले लेंगे और इसके बाद हम इसे ऐसे राउंड शेप का बना लेंगे। फिर हम क्या करेंगे, थोड़ा सा सूखा आटा में इसे रोल करके और इसके बाद इसे कटोरी शेप का बनाएंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि दोनों अंगूठे को ऐसे सेंटर में रखें और चार उंगली ऐसे बाहर रखें, इसे ऐसे घुमाएं। तो यहाँ पे ये ऐसे बोल शेप का बन जाएगा। तब हम सेंटर में ये स्टफिंग रख देंगे। स्टफिंग थोड़ा ज़्यादा रखें और बंद कर दें। तो स्टफिंग आपको जैसे पसंद है वैसे करें, ये हमारा तरीका है। तो किनारों को हमें क्या करना है ना कि ऐसे समेटते हुए एक जगह लेके आना है। स्टफिंग को हल्का सा प्रेस करते रहे ताकि वो बाहर नहीं आए। तो यहाँ पे जब ये चारों तरफ से सेंटर में आ जाए तब एक्स्ट्रा Dough निकाल दें और उसके बाद हम क्या करेंगे कि इसे ऐसे बंद कर देंगे।
तो ये हमारी लिट्टी जो है वो बनके तैयार है। तो ये हमारे स्टाइल की, मतलब मेरे स्टाइल की लिट्टी है, लेकिन मेरी सासू माँ बहुत अच्छी लिट्टी बनाती है। तो वो जब बनाती है ना तो मैं ऐसे बस उन्हें देखती रहती हूँ, एकदम जैसे कलाकार गढ़ता है ना किसी चीज़ को, वैसे ही इनके हाथों में जब ये बनती है तो बहुत बहुत ही अच्छी लगती है। ये देखिए एकदम ऐसे प्रॉपर। तो यहाँ पे हमने लिट्टी बना ली है। अब हम चलते हैं इसे सेकने के प्रोसेस में। तो हमने जो उपले जलाए थे ना, इसे पूरे अच्छी तरह से जल जाने के बाद हम क्या करेंगे, इसे ऐसे क्रश कर लेंगे। और जब इसका आग जो है वो पूरा ऐसे बंद हो जाना चाहिए, तब इसके ऊपर ये लिट्टी हम रख देंगे। उपले की जगह आप लकड़ी या फिर कोयले का इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारे यहाँ इसे उपले पे ही बनाया जाता है। अगर आप बोलेंगे कि उपले पे बना हुआ खाना हम कैसे खा सकते हैं, आप इसकी जगह लकड़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप इसे अवन में बेक कर सकते हैं। लिट्टी बनाते वक्त आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इसे आपको तुरंत तुरंत पलटना है, क्योंकि नीचे की आग बहुत ज़्यादा गर्म रहती है, मतलब टेम्परेचर इस भट्टी का बहुत ज़्यादा हाई रहता है। तो आपको इसे छोड़ना नहीं है और आप इसे चिमटे से पकड़ के ऐसे पलटें। जैसे ही लिट्टी पक जाएगा अच्छे से, उसमें क्रैक्स आपको दिखने लगेंगे, मतलब वो थोड़ा फटने लगता है। जब आपको ऐसा दिखने लगे, मतलब लिट्टी जो है वो अंदर से अच्छे से पक गया है, तब हम क्या करेंगे कि इसको एक सूती कपड़े में निकाल के और इसके ऊपर का ये जो राख है उसे हम झाड़ देंगे। तो यहाँ पे जब आप इसे ऐसे शेक करेंगे ना तो इसके ऊपर की जो राख है वो खुद ही निकल जाएगी। इसके बाद हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए फटा हुआ दिख रहा है ना, मतलब लिट्टी एकदम सही से पका हुआ है। और सर्व करने के पहले हम इसको घी में डुबो के और इसके बाद सर्व करेंगे। अगर आपको घी नहीं पसंद है तो आप इसे बिना घी के भी खा सकते हैं। तो ये हमारी लिट्टी जो है वो बन के तैयार है, ये आप देख सकते हैं। तब हम चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो ये लिट्टी हो गया, ये चोखा हो गया। तो सर्व करते वक्त ना हम क्या करेंगे, भरते के साथ हरी चटनी भी रख देंगे, उससे ये खाने में और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैंने टमाटर, धनिया पत्ता, लहसुन और हरी मिर्च की तीखी चटनी बनाई है और इसके साथ ये लिट्टी सर्व किया। तो ये हमारा सुपर टेस्टी एकदम देसी स्टाइल ऑथेंटिक लिट्टी चोखा जो है वो बनके तैयार हो गया है। ये देखिए, है ना मज़ेदार। तो आप इसे गर्मा गर्म खाएं, ये बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आपने कभी इस डिश को नहीं ट्राई किया है तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें।